हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हिंदी की एक नई वीडियो में, जो हम आज व्याकरण का एक पाठ करने जा रहे हैं, जिसका शीर्षक आप देख रहे हैं रस। तो रस आज हम करने जा रहे हैं। वैसे तो रस यहाँ पे नौ होते हैं और नौ के नौ मैं आपको कराऊँगी भी, लेकिन हिंदी में मैक्सिमम आठ का प्रयोग होता है, लेकिन मैं आपको नौ के नौ करवाऊँगी। तो जैसे कि इसमें एक काव्य है और काव्य में एक दोहा जो बहुत ही फ़ेमस है, कहा गया है वाक्यम रसात्मकम काव्यम, यानी किसी भी काव्य में रस कौन बनाता है? किस उसके वाक्य, यानी वाक्य में जब रस डलता है तो वो ही अच्छा काव्य कहलाता है। काव्य की शोभा क्या है? रस। तो पहला पॉइंट इसमें जैसे मैंने आपको बताया नौ है, तो फ़र्स्ट इसमें है श्रृंगार रस। श्रृंगार रस भी यहाँ पे दो प्रकार का बताया गया है। पहले हम इसकी पढ़ लेते हैं डेफिनेशन। जब पाठकों को प्रेम रूपी भाव का ज्ञान हो वहाँ श्रृंगार रस होता है। श्रृंगार रस भी दो प्रकार का होता है। पहला है संयोग है, यहाँ पे थोड़ी सी डेफिनेशन मैंने दूसरे में डाल दी थी। संयोग के हिसाब से फ़र्स्ट हम पढ़ लेते हैं। संयोग रस वो होता है जिसके भी वर्णन से नायक व नायिका के मिलन और प्रेम पूर्वक क्रीड़ाओं का पता लगे, उसे संयोग रस कहते हैं। दूसरा पार्ट इसका है वियोग रस। जिस वर्णन से नायक नायिका का बिछड़ना दिखाया गया हो उसको वियोग रस कहा जाता है। यानी जितने सैड सॉन्ग है इसमें आएँगे, जितने भी रोमांटिक सॉन्ग है इसमें आएँगे, ठीक है। और जितने भी दोहे जो होते हैं, यानी कि अगर मिलन के प्रतीक हैं तो इसमें आ, सॉरी संयोग रस में आते हैं, और अगर बिछड़ने के प्रतीक हैं तो वियोग रस में आते हैं। सेकंड पार्ट इसका है रौद्र रस। रौद्र रस में क्या होता है? जिस वर्णन से शत्रु की ललकार और क्रोध का भाव पता चले, जिसमें वो ललकारता है। जैसे श्री कृष्ण ने गीता के ज्ञान में अर्जुन को जैसे बताया कि आपको युद्ध तो करना ही पड़ेगा, बेशक यहाँ पे आप अपनों से युद्ध करें। उन्होंने उसके मन में उत्साह पैदा करने के लिए कुछ बोला था। तो श्री कृष्ण के सुन वचन यानी गीता का उपदेश सुनकर अर्जुन जो है क्रोध से जलने लगे, यानी अर्जुन को क्रोध आया। सब शोक अपना भूल कर, यानी अपना दुख विलाप जो वो सोच रहा था कि मैं अपने को ही मारने जा रहा हूँ, करतल युगल मलने लगे, यानी जितने भी युगल यानी युवा वहाँ थे उनको मलने लगे। थर्ड पार्ट करुण रस शोक रस। जिस वर्णन से किसी प्रिय व्यक्ति या वस्तु के नष्ट होने का भाव पैदा हो मन में, जैसे दुखी जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही, यानी यहाँ पे करुण और शोक रस का पता लग रहा है। फोर्थ है वीर रस। पापी का नाश करना, धर्म की स्थापना करना, ऐसे भाव मन में आए किसी दोहे को देखकर, जैसे ये है तो वहाँ पे वीर रस होता है। जैसे खूब लड़ी मर्दानी वह तो झांसी वाली रानी थी, तो इसमें आप कहेंगे वीर रस की पहचान है ये।
नेक्स्ट है दोस्तों इसमें अद्भुत रस। किसी विचित्र और विलक्षण वस्तु को देखकर मन में अद्भुत भाव प्रकट होना अद्भुत रस कहलाता है। अखिल भुवन चर अचर, सब हरि मुख मुख में लखीमात। श्री कृष्ण जी ने जब यमुना के तट पर अपनी माँ को मिट्टी खाने के संदर्भ में मुँह खोलकर दिखाया तो वहाँ पर अखिल भुवन चर अचर सारी चीज़ें ही उसके मुख में नज़र आई। चकित भई गदगद वचन, विकसित ध्रुव पुलकातु, यानी उसके वचनों से, श्री कृष्ण के वचनों से कि मैंने मिट्टी नहीं खाई, उनसे खुश होकर, चकित होकर विकसित, यानी उनके दृग, उनकी माता के दृग हैं जो विकसित हो गए, यानी बड़े हो गए। सिक्स पार्ट में देखिए, भयानक रस। किसी भयानक वस्तु को देखकर मन में जागी कंपन, दिल काँप जाना, अश्रु प्रकट होना भयानक रस कहलाता है। बालधि विशाल विकराल ज्वाल जाल भानो, लंक लिलीबे को काल रसना पसारी है। यानी जब हनुमान जी लंका जलाने जाते हैं, तब वहाँ पे उन्होंने विकराल रूप धारण कर लिया था और ज्वाला यानी आग आग का उन्होंने वहाँ पे प्रसार किया, आग फैलाई, आग के, आग से पूरी लंका को नष्ट किया। सेवन है शांत रस। हृदय में विरक्ति और खालीपन का भाव होना, यानी बिल्कुल जब कभी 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 इंसान जो है मन में कोई भाव ही नहीं पैदा होते ही, यानी तब बिल्कुल शांत खालीपन सा महसूस होता है, शांत रस कहा जाता है। कटी न प्रीति कमल लोचन, सो जन्म जुआ जो हारियो, यानी जो इसमें कहा है कि जैसे ऐसा लगता है कि सौ जन्म से जुआ हार रहे हैं या ज़िंदगी का जो दुख है वो भोग रहे हैं, ऐसा प्रतीत हो रहा है। यानी आँखों से प्रीति, प्रेम, कटीना, यानी कि ये दिन जो है प्रेम के प्रतीक हैं वो या बिछड़ने के, तो वो कट नहीं रहे हैं, यानी मन में कोई भाव पैदा नहीं हो रही, ऐसा लग रहा है सौ जन्म जो जुआ है हार गए हैं। आठवां पार्ट, वात्सल्य रस। बालक की मनोहर लीलाएँ देखकर जब मन में प्यार जागा हो, जागता हो। मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो, तो यहाँ पे श्री कृष्ण के प्रति उनकी माता का प्यार प्रकट होता है। तो इस इस तरह की कोई भी अगर वात्सल्य संबंधी कोई बात आती है, प्रेम संबंधी बच्चे के लिए, तो वहाँ पे वात्सल्य रस देख सकते हैं आप। भक्ति रस में क्या होता है, भगवान के प्रति, किसी भी भगवान के प्रति अपना श्रद्धा प्रेम प्रकट करना। चरण कमल बंदो हरिराई, जाकी कृपा पंगु गिरी लंघे, अंधे को सब कुछ दर्शाई। यानी चमल करण बंदो हरिराई, यानी भगवान के जो चरण है वो कमल के समान है, और अगर उसकी कोई बंदगी करता है तो उससे पंगु गिरी, यानी कि जो एक जगह ठहरा हुआ पर्वत भी लांग जाता लांग जाता है, अंधे को भी सब कुछ दिखाई देने लग जाता है। तो यहाँ पे नौ के नौ रस मैंने आपको करा दिए। इजी हैं। एक बार इसकी रिपीटेशन करते ही आप खुद ही पहचान लोगे किसी भी दोहे से कि इसमें कौन सा रस है। यानी जिस भी रस में, सबसे पहले मेन बात ध्यान रखिएगा, किसी भी दोहे को देखकर आपके मन में जिस तरह का भी भाव प्रकट हो, उसको पढ़ने के बाद वही रस आप उसमें लिख के आइएगा। थोड़ा सा आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैंने रस का चैप्टर आपको पूरा कराया है। रिवी, इसको रिवाइज कर लेना और अच्छे से लिख के आना।